अस्सलाम अलेकुम दोस्तों जकी गोट फार्म में आपका स्वागत है दोस्तों एक बार फिर मैं आपके सामने नीग वीडियो लेकर हाजिर हूँ मेरा नाम है मुहम्मद जयार उमीद है आप दोस्त भी खैरियत से होंगे दोस्तों आज मैं हूँ खोदातपूर गाउं में औ और यहां जो मैंने बर्बरी बकरा आपको दिखाया है और इनकी फीडिंग की टाइम है सुबस हवेरे की ये टाइम है क्या देते हैं वो अपने बकरों को जो माशालला एतने अच्छे उनके बकरे तैयार हैं तो यह देखें ये इनके बकरों की डाइट है और मैं इस फार् तयार है यह देखें दो इनके यहां खाने का फीडर है इसी फीडर में यह जो फीडिंग है इनकी यह लगाया जा रहा है अभी यह देखें बकरे फार्म में अंदर बंध हैं अभी यह निकाले जाएंगे तो मैं इनके खाते की भी वीडियो आपको दिखाऊंगा और बकरे बहुत ही शौक से खा रहे हैं ये भी आपको बताऊंगा अर्शद बाई से पूछ के ताकि आप भी बीना भराई के अपने घर बकरे अच्छे तयार कर सकें क्याकि अकसर ये होता है कि जो नए लौक बकरे की भराई करना शुरू करते हैं कभी तो उनकी उंगली बकरा काट देता है कभी कभी तो भर भी नहीं पाते हैं क्योंकि शुरुवात में आदट डालना बहुत ही मुश्किल है और फोर्स फीडिंग अच्छी चीज भी नहीं है कि जबरदस्तिक ही जानवर को जादा से जादा खिलाया जाए लेकिन बिना भर भराई के कोई बकरा अच्छा तयार भी नहीं होता है क्योंकि बकरों की जब टाइम हो जाती है उनकी दो दात के बाद 6 दात 8 दात जब बकरे हो जाते हैं तब बकरे कम खाना शुरू कर देते हैं तो उनका वजन वहीं पर रुका रहता है उसके बाद जब भराई की जाती ह तब उनका वजन तेजी से बढ़ता है यह देखें अब यह फार्म खुलने वाला है बकरे देखें तैयारी में है बाहर निकलने के लिए यह देखें यह देखें माशालला काफी चाव से यह बकरे खा रहे हैं यह देखें मैं इस फार्म के ओनर से भी इस बारे में जानकारी लूँगा कि वो अपने बकरों को क्या खिलाते हैं हाने में अस्सलाम लेकुम अर्शद भाई कैसे हैं अर्शद भाई अर्शद भाई यह जो बकरों बकरे जो आपके खा रहे हैं माशालला बहुती चाव से कई ऐसे हमारे बकरा के शौकीन भाई हैं जो बकरा तो रखते हैं लेकिन उनके बकरे अच्छे तयार नहीं हो पाते वagit कि बेना भराई के बबकर आच्छे तयार नहीं होते हैं लेकिन मैं जब आपके आया हूं तो आपका बकरा माशालला सारे जो बकरे आखे इसकती एधर कर एसके बनेरेほど बखरह माशाistance बक्रा आ तेसी की थेसी की चर्ट वह Gang सूबर शाम और इनके हाजमे के लिए екुछ देते हैं व्हमान बत्ति साम जे जे और अलग से कुछ नहीं देते हैं एक बकरे पे लगच कितनी मतलब कितना दाना आप देते हैं कि आपको कुछ अंदाजेते वाईसे देते थे फैंख बट बकरों को जो नए जो बकरा के शौकीन आने वाले दिनों में बकरा तैयार करें गर्शत भाई उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे वो कैसे बकरा तैयार करें अपना अगर अच्छा बकरा तैयार करना तो ज्यादा उसके उपर खर्च न करें जी सबसे बेदर टानिक है ब्रूटोन दे और यह मट्रियल इतनी दे ज्यादा नहीं बूटोन कितना दें एक बकरे को अगर 50 किलो का बकरा है तो उसको कम जब 10 एमिल दे एक टाइम दस एमिल दे जी इंशालला बकरा बहुत अच्छी तैयारी करें जी और धंडी के मोसम में उसको मखायों काई दे जनरी का थोड़ा था जनरी तूटी हुई दें कि या खड़ी जनरी तो उसकी दर्लिया बना करके जी अर्चत बाई जो पिछली साल भी आपने बकरा तैयार किया था किसी कि अच्छी अच्छी नाम था उनका भाई वह सेल के लिए लेक गया थे या कुर्बानी के लिए जी दोस्तों ये थे अमारे अर्शद भाई जिनकी आज आपने वीडियो देखी और इनके बकरों का फीडिंग भी देखी दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें जादा से जादा शेयर करें क्योंकि आपकी इस छोटी सी कोशिश से हमारा हुसला बढ़ता है मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में तब तक के लिए इजादत चाहता हूँ अल्ला हाफिस दोस्तों